तो हम तेजी के साथ अगर देते हैं, तो जो बुढ़ापे होते हैं, वो तो एक एक पवगा अगर देते हैं, तो कौन सा विलियन कहलाएगा, सांद्री वित्रो, और क्या हल चाल है, आज हम अनुप फ्यूचर क्लासिस में कमेश्टी के बेसिक का दूसरा चैप्टर, सालूशन, डिस्केशन करेंगे, अब आज से देखिए विलियन, सबसे पहले हम जानेंगे विलियन कहते किसे हैं, देखिए विलियन है क्या, इसको हम लोग डिस पदार को जानेंगे, लिकिए विलियन कहते किसे हैं, दो या दो से अधिक पदार्थों का सामांगी मिस्तरण ही क्या कहलाता है, विलियन कहलाता है, और विलियन में दो चीजे होती हैं, पहला जो होता है, विले, और दूसरा जो होता है, विलायक, अब यहां से हम इस कांसि को जानेंगे विले किसे कहते हैं और विलाय किसे कहते हैं किसी भी विलेन में जो कम मात्रा में उपस्थित होता है उसे हम विले कहते हैं और जो अधिक मात्रा में उपस्थित होता है उसे हम विलाय कहते हैं जैसे एक इक्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे जल जल प्लेश चीनी बराबर सर्बत अब याँ से देखिए जल और चीनी को मिलाने पर सर्बत का निर्माड होता है तो सर्बत क्या है एक प्रेकार का विलेन है हम इसमें विले और विलायक को जानेंगे अब यहां से देखिए सर्बत में जल की मात्रा अधिक होती है तो यहां से जल जो है विलायक कहलाएगा और चीनी की मात्रा कम होती है तो चीनी विले कहलाएगा तो यहां से हम विले और विलायक के कांसेप्ट को जान चुके हैं फिर उसके आगे हम अध्यन करेंगे विलेयन के प्रेकार अब हम जानेंगे विलेयन कितने प्रेकार के होते हैं यहां से आपको बताए जाएगा कि विलेयन दो प्रेकार के होते हैं एक अवयो की मात्रा के आधार पर और दूसरा भवतिक प्रवस्था के आधार पर अवयो की मात्रा के आधार पर विलेन पांच प्रकाई के होते हैं पहला आपको बताये जाएगा तनू, दूसरा सांद्र, तीसरा संत्रिप और असंत्रिप और लास्ट आपको बताए जाएगा अतिसंद्रिट तिकि तनु किसे कहते हैं तनु का मतलब होता है कि ऐसा विलेयन जिसमें विले की मात्रा अधिक होती है उसे हम क्या कहते हैं तनु कहते हैं और सांद्र का मतलब होता है कि ऐसा विलेयन जिसमें विले की मात्रा अधिक होती है उसे सांद्र विलेयन कहा जाता है चलिए इसको हम लोग जानते हैं तनु कहते हैं तनु कहते हैं सांद्र का मतलब होता है कि जो गाढ़ा हो यह अगर हम विलेप दार्थ की मातरा जादा मिला लेंगे तो गाढ़ा हो जाएगा तो सांद्र अब यहां से दिखे जैसे एक एकजांपल के माध्यम से हम लोग समझते हैं अगर हम साधारता थूखते हैं तो कौन सा विलियन कहलाएगा तनु कहलाएगा और अगर हम जैसे सर्दी के दिनों में क्या होता है कि जब हमें जुखाम हो जाता है तो हम तेजी के साथ अगर देते हैं तो जो बुढ़ापे होते हैं वो तो एक एक पववा अगर देते हैं तो कौन सा विलियन कहलाएगा सांद्र कहलाएगा अब उसके बादा मध्यन करेंगे संत्रीप्त और असंत्रीप्त संत्रिप्त का मतलब होता है कि ऐसा विलेयन जिसमें विलेपदार्थ को और अधिक मात्रा में नग होला जा सकी उसे हम संत्रिप्त कहते हैं जैसे एक एकजांपल के माध्यम से हम लोग समझते हैं जैसे जब कभी भी हम ठीक सरबत बनाते हैं तो एक अवस्था ऐसी आती है कि चीनी का घुलना बंद हो जाता है उसे हम क्या बोलते हैं संत्रिप्त और असंत्रिप्त का मतलब होता है कि जिसमें विले पदार्थ को और अधिक मात्रा में घुला जा सके कभी काल क्या होता है सरबत बनाते समय चीनी की मात्रा कम हो जाती है तो उसे में हम क्या करते हैं पानी अधिक हो जाता है चीनी कम होता है तो उसकता पढ़ने पर हम अधिक मात्रा में चीनी को घोलते हैं तो उसे असंत्रिप्त काते हैं चलिए हम अपने लाइफ में एक एक जा और संत्रिप्त का मतलब होता है कि जैसे किसी के आँ साधी विवाम में पहुंचते मान पहले हम क्या करेंगे बेल्ट खोल लेंगे बेल्ट खोलने के बाद तुरंत गएं अब यहां से खा लेते हैं गटईया भर यहां तक चला आता है फिर थूशते हैं चलो थोड़ा सा आता गला भर चुका है तो क्या कहलाएगा आपका संत्रिप्त कहलाएगा अगर आपको जरूरत ज्यादा भूफ ज्यादा लगी है अगर थोड़ा सा मिले तो क्या कहलाएगा असंत्रिप्त कहलाएगा अतिसंत्रिप्त किसे कहते हैं अतिसंत्रिप्त का मतलब होता है कि ऐसा विलेन जिसमें बिले पदार्थ को जादा मातरा में घोलने के लिए विलेन को हीट करना पड़े जैसे हलुआई लोग क्या करते हैं जब सीड़ा बनाना होता है या मिठाई बनाना होता है तो उसमें क्या करते हैं चीनी को जादा मातरा में घोलने के लिए उसको क्या किया जाता है हीट किया जाता है जब हीट किया जाता है तो अवस्ता क्या कालाती है अतिसंत्री अब उसके बाद हम जानेंगे अवियो की भातिक प्रवस्था के आधार पर विलियन के प्रकार इसमें हम लोग जानेंगे कि इसके आदार पे कुल नव प्रकार के विलियन होते हैं पदार्थ की तीन वस्ताएं होती हैं थोस, द्रव, और गेस अब यहाँ से थोस के तीन होते हैं तीन द्रव के होते हैं और तीन गेस के होते हैं थोस का कौसा होता है ठोस का ठोस में, फिट ठोस का द्रव में, फिट ठोस का गेस में, उसी प्रेकार द्रव में भी 3 बिलियन होते हैं, द्रव का ठोस में, द्रव का द्रव में और द्रव का गेस में, उसी प्रेकार गेस के भी 3 बिलियन होते हैं, गेस का ठोस में, गेस का द्रव में, गेस का गेस में वे लिए तो बश